Madhya Pradesh के jabalpur से हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां एक परिवार को करना तो बेटी का कन्यादान था, लेकिन उन्होंने अपनी जिंदा बेटी का ही pinddaan कर दिया। वो इसलिए क्योंकि बेटी ने बिना परिवार की मंजूरी के Muslim युवक से शादी कर ली। दरअसल अमखेरा में ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक रखने वाली अनामिका दुबे नाम की लड़की ने अयाज नाम के युवक से शादी कर ली। परिवार को तब पता चला जब दोनों ने मैरिज रजिस्ट्रार कार्यालय में कोर्ट मैरिज के लिए आवेदन दिया, जिससे परिवार इतना नाराज हो गया कि उन्होंने ये कदम उठा लिया।
pinddaan हम लोग ने कर दिया है। सोचा था तो कन्यादान करने का, लेकिन आज ये नौबत आ गई कि हम लोग को pinddaan करना पड़ा। तो मैंने अपने मम्मी पापा को देखते हुए और सारी जो रीति रिवाज होते हैं, सारे रीति रिवाज से pinddaan कर दिया हमारी बहन का। उनने Muslim लड़के से शादी की थी भाग के, और फिर उसके बाद जो भी हुआ सब मीडिया में सभी डल चुका है वैसे तो। और अब जो भी होगा अच्छा ही होगा आगे, तो जो होता है अच्छे के लिए होता है। बाकी सब तो अब हम लोग ने कर दिया, अब हमारे लिए वो नहीं रही इस दुनिया में।
आहत हुआ परिवार सामाजिक
बहुत ज़्यादा।
किस तरह से देखते हैं इस तरह की घटनाओं को? क्या लगता है आपको, षड्यंत्र है या ये सिर्फ प्यार है, प्यार के चक्कर में बच्चे परिवार छोड़ देते हैं?
उन लोगों को।
भैया अभी तो मैं इतना छोटा हूँ तो मुझे इतना कुछ समझ आ नहीं रहा है कि मेरे साथ चल क्या रहा है मेरी ज़िंदगी में, तो लेकिन जो भी है अब चल रहा है, तो अब फेस कर रहा हूँ मैं भी प्रॉब्लम्स को।
आपका नाम?
अभिषेक दुबे।
बाकायदा बेटी की मृत्यु के शोक संदेश छपवाए गए। ग्यारह जून को ग्वारी घाट में उसका pinddaan और मृत्यु भोज की जानकारी दी गई, जिसके बाद हिंदू धर्म के रीति रिवाजों से उसका pinddaan कर दिया गया। परिवार ने अयाज पर बेटी को बहला फुसला कर शादी करने के आरोप लगाए हैं और पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है।
दूसरी समाज में, दूसरे धर्म में शादी करने को लेकर तमाम तरह की बातें सामने आती हैं, लेकिन jabalpur में एक अनोखा मामला आया है जहां दूसरे धर्म के युवक से शादी करने पर माता-पिता ने अपनी बेटी को कुपुत्री बताते हुए उसका अंतिम संस्कार कर दिया, उसका श्राद्ध कर दिया। इस वक्त हमारे साथ उस परिवार के सदस्य मौजूद हैं, लड़की की माताजी मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं आखिर क्या वजह थी, क्यों उन्होंने ये कदम उठाया, क्यों आखिर क्या वजह थी कि आपने इतना बड़ा कदम उठाया, जिंदा बेटी को आपने उसका pinddaan कर दिया।
जिस बेटी ने हम लोग के घर की इज्जत नहीं रखी तो उस बेटी का हम लोग क्या करेंगे, है ना। जिसने अपने पापा की, माँ की इज्जत नहीं रखी, परिवार की, इसलिए सब सोच कर हम लोग नहीं है।
कब शादी की थी बेटी ने आपके, कुछ जानकारी है आपको?
जी हम लोग को नहीं पता था, दो तारीख को जब घर से गई उसके बाद ही जब ये कार्ड वायरल हुआ तब पता चला।
तो अभी जैसे आपने pinddaan भी कर दिया, श्राद्ध कर दिया, कितने बच्चे हैं आपके, बेटी अकेली है?
उसको तो अब हमने त्याग दिया, तो अब हमारी दो बेटी एक बेटा है।
क्या मैसेज देना चाहते हैं इतना, क्योंकि हिंदू धर्म में जब तक किसी की मौत नहीं होती तब तक ना तो उनका pinddaan किया जाता है ना श्राद्ध किया जाता है। आपने जिंदा बेटी का किया है, क्या संदेश देना चाहती हैं?
जिस बेटी को माँ बाप अपने खून से सींचते, नौ महीने पेट में रख के बड़ा करते, कैसे कैसे हर दिक्कतों का सामना करके, जब वही बेटी अपने माँ बाप को धोखा दे दे तो माँ बाप को यही सब करना चाहिए।
वो उस लड़के के लिए क्या कहना चाहेंगे जिन्होंने शादी की है, उसके परिवार वालों से कोई मैसेज देना चाहेंगे?
हमको कोई बात।
तो ये लड़की की माँ है जिनका कहना है कि जिस बेटी को पाल पोस कर बड़ा किया उसी बेटी ने उन्हें धोखा दे दिया, तो ऐसी स्थिति में सभी माता पिता को यही कदम उठाना चाहिए, इसी तरह से अपने बच्चों का बहिष्कार करना चाहिए। बहरहाल इस मामले में आगे क्या होगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन ये एक ऐसा मामला है जिसे सबसे अनोखा कहा जा सकता है, जिसमें जिंदा बेटी को सिर्फ शादी करने के कारण के दूसरे धर्म में शादी कर ली, इसलिए उसका अंतिम संस्कार किए बिना ही उसका pinddaan भी कर दिया गया हो।
परिवार के लोग टूट चुके हैं, लेकिन शादी के पीछे असली कारण लव जिहाद है या प्यार, फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।